Hello Everyone, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं Kajaldhami आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupilteacher में। आज की इस वीडियो में हम CTET परीक्षा की तैयारी को ध्यान में रखते हुए Learning theories जो कि है हमारे अधिगम सिद्धांत, इस महत्वपूर्ण टॉपिक को आज की इस वीडियो में मैं कवर करूंगी। इस वीडियो के अंदर हम लोग तीन अलग-अलग सिद्धांत देखने वाले हैं। सबसे पहले Thorndike के द्वारा जो सिद्धांत हमें दिया गया है, जिसको हम प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत यानी कि ट्रायल एंड एरर थ्योरी बोलते हैं, इस थ्योरी को हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा BF Skinner की जो ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी है यानी कि क्रिया प्रस्तुत अनुबंधन का सिद्धांत है, इसको हम देखेंगे। साथ ही साथ जो Pavlov की थ्योरी है जिसे हम क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी के नाम से जानते हैं, इन तीनों थ्योरी को हम डिटेल में आज की इस वीडियो में कवर करेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद इन तीनों थ्योरीज में आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। और इसी तरीके की मैंने आप लोगों के साथ जीन पियाजे, वाइगॉट्स्की और कोलबर्ग की जो हमारी थ्योरी है, जो हमारी CTET की परीक्षा में अक्सर पूछी जाती है, इनकी एक कंबाइंड वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की थी। अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो आपको उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए वीडियो शुरू करें। सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि Thorndike द्वारा जो हमें सिद्धांत दिया गया है वो कौन सा है। तो देखिए, कई बारी तो यही क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछा जाता है कि ट्रायल एंड एरर थ्योरी जो है, प्रयास एवं त्रुटि का जो सिद्धांत है, ये किसके द्वारा दिया गया है? तो ये Thorndike द्वारा दिया गया है। और इस थ्योरी के अंदर, इस सिद्धांत के अंदर जिस पे प्रयोग किया गया है ये भी पूछा जाता है। देखिए, ये जो ट्रायल एंड एरर थ्योरी यानी कि प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत ये बनाया गया, इसमें क्या किया गया, एक प्रयोग किया गया, एक्सपेरिमेंट किया गया, किसके ऊपर? भूखी बिल्ली के ऊपर, यानी कि एक हंग्री कैट के ऊपर एक एक्सपेरिमेंट किया गया। उसको एक केज के अंदर रखा गया और बाहर पे एक मछली रखी गई और इस तरीके से यहाँ पे उसका रिस्पॉन्स देखा और इस तरीके से ये Thorndike द्वारा ट्रायल एंड एरर थ्योरी दी गई है। अभी हम इन तीनों सिद्धांतों को अलग से यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब अगला यहाँ पे देखिए, अगला यहाँ पे है BF Skinner ने जो थ्योरी दी थी वो कौन सी थी? वो थी ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी, जिसे हम क्रिया प्रस्तुत अनुबंधन सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं। तो देखिए, ये जो ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी है, इसके अंदर जो एक्सपेरिमेंट किया गया, जो प्रयोग किया गया, वो किस चीज़ के ऊपर किया गया? वो चूहे के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया गया। तो देखिए, चूहे को एक केज के अंदर रखा गया और वहां पर क्या किया गया, दो चीज़ें रखी गई। अगर वो एक पॉइंट को वहां पे प्रेस करता था तो वहां से उसे करंट लगता था, और अगर एक लेवर को प्रेस करता था तो उसका खाना वहां पे आता था। तो देखिए, दोनों में डिफरेंस क्या है। यहाँ पे जो बिल्ली है वो भूखी थी और बिल्ली के बाहर यानी कि केज के बाहर जिसमें बिल्ली रखी गई थी उसके बाहर खाना था। तो बिल्ली को पता था कि इस तरीके से वो रिस्पॉन्स यहाँ पे करेगी तो उसे वहाँ पे खाना मिल सकता है। पर ये जो चूहा था, चूहे को पता नहीं था, वो बस उछल कूद कर रहा था और इस तरीके से यहाँ पर उसे खाना मिल रहा था।
इसके अलावा अगर हम यहाँ पे Pavlov की बात करें तो Pavlov ने जो हमें थ्योरी दी है वो यहाँ पे क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी दी है, यानी कि शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत दिया है। और इन्होंने यहाँ पे जो एक्सपेरिमेंट किया था वो एक कुत्ते पे किया था। तो देखिए यहाँ पे क्या किया गया, कुत्ते के सामने खाना रखा गया, डॉग के सामने खाना रखा गया, तो उसके मुंह से लार निकल रही थी, यानी कि सलाइवा निकल रहा था। और उसके बाद सेकंड केस में क्या किया गया, डॉग को वहीं पे रहने दिया, कुत्ते को वहीं पे रहने दिया और उसके सामने वहाँ पे क्या किया गया, एक घंटी रखी गई और साथ ही साथ वो जो खाना था वो भी रखा गया। तो देखिए कुत्ता जो है वो खाने को देख के फिर से वहाँ पे लार निकाल रहा था। अब तीसरे केस में यहाँ पे क्या किया गया कि खाने को हटा दिया और बेल जो है वो बजाई। अब देखिए क्या हुआ कि यहाँ पे उसको लगा कि बेल बज रही है तो शायद वहाँ पे खाना भी होगा, तो फिर भी उसकी लार निकल रही थी। तो इस तरीके से यहाँ पे एक्सपेरिमेंट किया गया और इसका क्या निष्कर्ष निकला ये अभी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम डिटेल में जरा देख लेते हैं फटाफट कि Thorndike की ट्रायल एंड एरर थ्योरी के अंदर जो भूखी बिल्ली है इस पे किस तरीके का प्रयोग किया गया और इसके बाद किस तरीके के सिद्धांत हमें दिए गए। अब हम यहाँ पे Thorndike का जो प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत है यानी कि ट्रायल एंड एरर थ्योरी है, इसको जरा डिटेल में फटाफट यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखें ये जो ट्रायल एंड एरर थ्योरी है यानी कि प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत है, इस पे मैंने जैसे कि आपको बोला कि प्रयोग किस पे किया गया, एक्सपेरिमेंट किस पे किया गया, इस पे भूखी बिल्ली पे एक एक्सपेरिमेंट किया गया। और ये एक्सपेरिमेंट किस तरीके से किया गया था कि उस बिल्ली को केज के अंदर रखा गया था और उसको वहाँ पे एक पॉइंट को प्रेस करना था। अब हो क्या रहा था कि अगर वो उस पॉइंट को प्रेस करती तो वो बाहर पे रखी हुई मछली उसके अंदर पहुंचा देते थे। तो इस तरीके से यहाँ पे इस थ्योरी के अंदर ये बताया गया कि अगर हम किसी की उत्तेजना बना बढ़ा देते हैं, उत्तेजना क्या होता है यानी कि स्टिमुलस को हम इंक्रीज कर देते हैं तो वो जल्दी से हमें क्या करता है, रिस्पॉन्स देता है यानी कि प्रतिक्रिया देता है। तो देखिए यहाँ पे एस एन आर मॉडल भी हमें ये बताया गया। एस यहाँ पे क्या है, एस यहाँ पे स्टिमुलस, यानी कि अगर हम बिल्ली के सामने वहाँ पे जो भूखी बिल्ली थी उसके सामने अगर मछली नहीं रखते तो वो वो कार्य नहीं करती। तो हमने उसकी उत्तेजना बढ़ाई, उसको एक तो भूख लगी थी तो यानी कि वो वो कार्य जरूर करेगी जो हम बोलेंगे, और यहाँ पर हम उसके रिस्पॉन्स में उसको क्या दे रहे हैं, वहाँ पे हम उसे फिश दे रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर इसके नियम में अगर हम Thorndike के नियम को देखें तो यहाँ पे इन्होंने दो अलग-अलग तरीके के नियम दिए। एक दिया हमें मुख्य नियम जिसे हम प्राइमरी लॉ के नाम से जानते हैं, और दूसरा हमें दिया गौण नियम जो कि हम सेकेंडरी लॉ, लॉ के नाम से जानते हैं। तो देखिए प्राइमरी लॉ से संबंधित हमारे पेपर में कई बारी क्वेश्चन आए हैं कि Thorndike के जो प्राइमरी लॉ है वो कौन से हैं। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा आप कंफ्यूज मत होइए, प्राइमरी लॉ यहाँ पे है तीन।
कौन कौन से हैं ये? सबसे पहला है लॉ ऑफ एक्सरसाइज, यानी कि अभ्यास का नियम। ये नियम ये कहता है कि अगर हम किसी कार्य को करने के लिए जितना ज़्यादा अभ्यास करेंगे, जितना ज़्यादा हम प्रैक्टिस करेंगे, उतने जल्दी वो कार्य पूरा होगा। अगला यहाँ पे है लॉ ऑफ रेडीनेस, यानी कि तत्परता का नियम। तो देखिए, अगर हम किसी काम को करने के लिए जितना हम एफर्ट लगाएंगे, जितना हम तत्पर रहेंगे, जितना हम लोग रेडीनेस रहेगा हमारे अंदर, उतने जल्दी वो कार्य होगा। इसके अलावा अगला जो लॉ है वो है अभ्यास का नियम, यानी कि लॉ ऑफ इफेक्ट। देखिए, अगर हम ज़्यादा कार्य करेंगे, अगर हमारा इंटरेस्ट ज़्यादा होगा, हम प्रैक्टिस ज़्यादा करेंगे, तो हमें उसका इफेक्ट जो है, हमें उसका जो रिजल्ट है वो भी जल्दी दिखेगा। तो प्राइमरी लॉ जो है, हमारे जो प्राथमिक नियम है, इसके अंदर तीन नियम आ जाते हैं। लॉ ऑफ एक्सरसाइज, अभ्यास का नियम। अगला है लॉ ऑफ रेडीनेस, यानी कि तत्परता का नियम। अगला है अभ्यास का नियम, यानी कि लॉ ऑफ इफेक्ट। और इसके अलावा जैसे कि मैंने कहा कि हमें Thorndike द्वारा गौण नियम भी दिए गए हैं जो कि सेकेंडरी लॉ कहलाते हैं। ये आपके टोटल कितने हैं? ये है हमारे पाँच। तो देखिए यहाँ पर मैंने लिखा है, थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन हो गया होगा, मैं अभी एक्सप्लेन करते हुए आपको चीज़ें ये क्लियर कर दूंगी। ये जो सेकेंडरी लॉ है इसके अंदर सबसे पहला आता है आपका जैसे कि law of disposition. Law of disposition का मानना ये है कि हम लोग किसी चीज़ के लिए जितनी अपनी अभिवृत्ति रखेंगे, जितना उस कार्य को करेंगे, वो कार्य उतने जल्दी पूरा होगा। तो देखिए, अगर आप जिस काम के लिए ज़्यादा यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल होंगे वो कार्य जल्दी पूरा होगा, और जिस काम को हम डिले करते जाएंगे वो काम हमारा उतना ही डिले होता जाएगा। इसके अलावा है लॉ ऑफ पार्शियल एक्शन। अगर हम किसी भी बड़ी समस्या को छोटे-छोटे टुकड़ों में विभाजित कर देते हैं तो उस काम को करने की जो तीव्रता होती है, जो एक्शन होता है, वो बढ़ जाता है। इसके अलावा अगला है लॉ ऑफ एसिमिलेशन। तो देखिए, एसिमिलेशन के बाद पियाजे ने भी अपनी थ्योरी के अंदर की। एसिमिलेशन ये बोलता है कि अगर हम अपने पूर्व ज्ञान का प्रयोग करके किसी नए ज्ञान के साथ उसको जोड़ना चाहें तो वह हमारा लॉ ऑफ एसिमिलेशन कहलाता है। इसके अलावा है law of analogy. Law of analogy मतलब अगर हम अपने पूर्व ज्ञान की मदद से कोई नया काम करें, तो देखिए यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होना, ये पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान से जोड़ रहे हैं और यहाँ पे क्या कर रहे हैं, पूर्व ज्ञान की मदद से किसी कार्य को हम यहाँ पे हल कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पे है सेकेंडरी लॉ में लॉ ऑफ मल्टीपल रिस्पॉन्स। अगर हम किसी भी कार्य का, किसी भी एक्शन का हम मल्टीपल रिस्पॉन्स देते हैं तो उससे वो जो समस्या होती है वो जल्दी सुलझने की चांसेस होते हैं। तो देखिए, अभी हमने समझा कि Thorndike ने अपने ट्रायल एंड एरर थ्योरी में हमें क्या-क्या चीज़ें बताई। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उन्होंने एक्सपेरिमेंट किस पे किया। इसके अलावा इनका जो मॉडल है इसको हम एसआर मॉडल क्यों बोलते हैं, क्योंकि इनका ये मानना है कि अगर हम किसी को स्टिमुलस दें, किसी की उत्तेजना अगर हम बढ़ा दें, जैसे कि यहाँ पे बिल्ली के सामने क्या रखा गया था, यहाँ पे फिश रखी गई थी, तो ये एक तरीके से क्या काम कर रहा था, ये स्टिमुलस का काम कर रहा था। तो अगर हम उत्तेजना बढ़ा देते हैं तो हम लोगों को रिस्पॉन्स जो है वो फटाफट मिल जाता है। और इसके बाद इन्होंने जो नियम हमें बताया, इसमें प्राइमरी लॉ में तीन नियम है और जो सेकेंडरी लॉ में इसमें पांच नियम है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और बी एफ Skinner की थ्योरी को जरा डिस्कस करते हैं। अब हम देखेंगे बी एफ Skinner की ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी, जिसे हम क्रिया प्रस्तुत अनुबंधन सिद्धांत के नाम से जानते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी किसने दी है। ये हमें बी एफ Skinner द्वारा दी गई है। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पे प्रयोग किस पे किया गया, यहाँ पर चूहे पे प्रयोग किया गया, यानी कि एक रैट पे एक एक्सपेरिमेंट किया गया, उसको एक केज के अंदर रखा गया और केज के अंदर रख के उसको एक लेवर को वहाँ पे पेस प्रेस करना था। अगर इस लेवर को ये प्रेस करता है तो वहाँ पे उसको क्या होगा कि बाहर से उसको भोजन मिलेगा। अगर वो गलती से लाल बटन को वहाँ पे प्रेस करता है तो उसको करंट लगेगा। अब वो जो चूहा है वो उस केज के अंदर इधर उधर घूम रहा था, तो एक बार उसने गलती से क्या किया, इस लेवर को प्रेस किया तो उसको क्या मिला, वहाँ पे उसको भोजन मिला, तो उसने वो भोजन खा लिया। पर अभी उसको पता नहीं था कि इस लेवर को प्रेस करने के बाद ही भोजन मिलेगा। तो वो फिर से खेलने लगा उसके अंदर और एक बार उसने लाल वाले उस बटन को प्रेस किया, तब उसको करंट लगा। तो देखिए, अभी भी उसको इतनी चीज़ें नहीं पता कि अभी मुझे क्या चीज़ प्रेस करनी है, क्या चीज़ नहीं प्रेस करनी। तो यहाँ पे क्या किया गया, यहाँ पे वो चूहे ने जब बार बार यहाँ पे लेवर को प्रेस किया तो उसको एक आइडिया लग गया कि जब मैं इस चीज़ को प्रेस करता हूँ तब मुझे क्या मिलेगा, भोजन मिलेगा, और अगर मैं लाल वाले बटन को प्रेस करूँगा तो मुझे यहाँ पे लगेगा करंट। तो यहाँ पर बी एफ Skinner ने एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हमें बोला, रीइंफोर्समेंट, यानी कि पूर्ण बलन। यहाँ पे ये बोला जाता है कि अगर हम बच्चे को रीइंफोर्स कर दें कि अगर आप ये काम करोगे तो आपको पॉजिटिव चीज़ मिलेगी और अगर आप ये काम करोगे तो इसका नेगेटिव रिस्पॉन्स होगा, तो बच्चा क्या करेगा, बच्चा यहाँ पर उस कार्य को करना पसंद करेगा जिससे उसको पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल रहा है, यानी कि उसको यहाँ पे सक्रियात्मक प्रक्रिया मिल रही है, प्रतिक्रिया मिल रही है, उस चीज़ को वो करेगा। तो देखिए वहाँ पे स्टिमुलस दिया जा रहा था और यहाँ पे क्या किया जा रहा है, यहाँ पे बच्चे को रीइंफोर्स किया जा रहा है कि तुम एक अच्छा कार्य करो। जैसे कि हम लोग नॉर्मली ये चीज़ बोलते हैं कि अगर तुम परीक्षा में इतने अंक ले आओ तो हम तुम्हें ये चीज़ दिला देंगे, तो वो चीज़ जो हम दिलाने की बात करते हैं वो हम बच्चे को क्या कर रहे हैं, रीइंफोर्स कर रहे हैं। इसके अलावा अगर हमें ये पूछा जाए कि बी एफ Skinner की ये जो क्रिया प्रस्तुत अनुबंधन सिद्धांत है इसके और क्या नाम है, तो इसे हम इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग, तो देखिए यहाँ पे हम इंस्ट्रूमेंट ही तो दे रहे हैं कि तुम ये करोगे तो तुम्हें ये मिलेगा। इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग यानी कि नामित अनुबंधन के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए इसे हम सक्रिय अनुबंधन के का सिद्धांत भी बोलते हैं। I hope ये जो मैंने बी एफ Skinner की ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी आप लोगों को एक्सप्लेन की है, आप लोगों को ये क्लियर हुई होगी। अब चलिए हम आखिरी थ्योरी जो है Pavlov द्वारा जो हमें क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी जो हमें दी गई है उसको जरा डिस्कस करें। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं और अब हम Pavlov की जो क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी है यानी कि शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत है, इसको जरा डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें सबसे पहले तो ये समझना है कि Pavlov की ये जो थ्योरी है इसमें एक्सपेरिमेंट किस पे किया गया। इसमें एक्सपेरिमेंट किया गया था कुत्ते पे, एक डॉग पे। तो देखिए ये एक्सपेरिमेंट, ये प्रयोग किस तरीके से किया गया। यहाँ पे हमने इसे कंडीशनड किया यानी कि इसे अनुबंधन में रखा किस तरीके से। सबसे पहले हमने क्या किया, एक डॉग के सामने, एक कुत्ते के सामने यहाँ पे फूड को रखा। अब फूड को रखते ही यहाँ पे क्या हुआ, वो डॉग ने सलाइवेशन करना स्टार्ट कर दिया, यानी कि उसकी जो लार है वो टपकने लगी। और इसी केस में हमने क्या किया, अब यहाँ पे हमने क्या किया, फूड को यहाँ पे हटा दिया और यहाँ पर हमने क्या रखा, यहाँ पे हमने एक घंटी रखी। अब घंटी को रख के ये जो डॉग है, वो जो कुत्ता है, कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिखा रहा था। ये पहला केस था जिसमें जब डॉग के सामने, कुत्ते के सामने जब यहाँ पे फूड रखा गया, ये क्या है, अनकंडीशन स्टिमुलस, यानी कि अभी ये कंडीशन नहीं है, अभी इसको पता नहीं है, अभी ये बस फूड को देख के ही सलाइवेशन करेगा यानी कि लार टपकाएगा, और बेल को देख के ये लार नहीं टपकाएगा। इसके अलावा अगले केस में क्या किया गया, अब कंडीशन करना, अनुबंधन करना यहाँ पे शुरू किया गया। इसमें क्या किया, यहाँ पे बेल और फूड यानी कि कुत्ते के सामने, डॉग के सामने एक तो फूड रखा गया और उसके साथ साथ ही यहाँ पे बेल भी बजाई गई। तो देखिए कुत्ते को तो यहाँ पे फूड से मतलब है, अब बेल तो बज रही है, उसको आवाज़ आ रही है, तो यहाँ पर उसने क्या किया, सलाइवेशन किया यानी कि उसकी लार टपकी। तो देखिए अभी इसको कंडीशनड किया जा रहा था, जिसके थ्रू इसको पता चला कि जब बेल बज रही है तो शायद वहाँ पे फूड भी हो सकता है, क्योंकि इस केस में यहाँ पे फूड था। अगले केस में क्या किया गया, आफ्टर कंडीशन में ये चेक किया गया कि जब बेल यहाँ पे बजाई गई तो देखिए बेल बजाने में क्या हुआ, बेल बजाई तो डॉग को ये लगा कि क्या पता यहाँ पे बेल बजी है तो यहाँ पर फूड भी हो सकता है, तो इसने इस केस में यहाँ पे सलाइवेशन करना स्टार्ट किया। तो देखिए ये जो तीनों केस है, before condition, during condition, after condition, यहाँ पर हम लोगों को ये चीज़ पता चलती है कि अगर हम स्टूडेंट के अंदर, बच्चों के अंदर एक आदत डलवा दें तो बच्चा उसी तरीके से यहाँ पे रिस्पॉन्स करेगा। देखिए पहले केस में यहाँ पे बेल को देख के कोई भी रिस्पॉन्स नहीं हो रहा था, दूसरे केस में बेल और फूड दोनों यहाँ पे बजाई गई तो यहाँ पे फूड को देखते हुए यहाँ पे सलाइवेशन किया, पर उसको ये भी आइडिया लग गया कि फूड वहाँ पे हो सकता है शायद जहाँ पे बेल भी बज रही हो। और तीसरे केस में क्या किया गया आफ्टर कंडीशन कि सिर्फ बेल बजाने पर भी यहाँ पे डॉग क्या कर रहा था, सलाइवेशन कर रहा था। तो इस तरीके से यहाँ पे हमारी तीनों learning theories कवर होती हैं।
जो कि हमारी Thorndike की थ्योरी थी, हमारी BF Skinner की थ्योरी थी और Pavlov की थ्योरी थी। I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अब चलिए कुछ ऐसे क्वेश्चंस को ज़रा डिस्कस करें जो कि इन तीनों थ्योरीज पे संबंधित है, और साथ ही साथ अगर आपने कंबाइंड वीडियो नहीं देखी तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस वीडियोस को भी देख सकते हैं। इसके अलावा आप मेरे साथ तैयारी करना चाहें तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएं, आपको अलग-अलग विषयों की प्लेलिस्ट मिलेगी, आप वहां से अपनी तैयारी कर सकते हैं। अब चलिए कुछ प्रश्नों को हल करें।
अब चलिए कुछ प्रश्नों को जरा देखते हैं। यहाँ पे हमें पहले प्रश्न के अंदर पूछा गया है कि Pavlov is famous for his work in. यहाँ पे बोल रखा है कि Pavlov द्वारा जो हमें यहाँ पे उनका जो फेमस कार्य था वो क्या था। तो देखिए अभी हमने देखा था कि Pavlov की जो थ्योरी थी वो हमारी थी क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी, यानी कि शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, जिसके अंदर उन्होंने यहाँ पे एक कुत्ते के ऊपर, एक डॉग के ऊपर हमें प्रयोग करके दिखाया था। इस क्वेश्चन का सी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए अगले प्रश्न को जरा देखते हैं। अगला प्रश्न आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे पूछा गया है कि जो Thorndike का सिद्धांत है, Thorndike के सिद्धांत का नाम क्या है? ट्रायल एंड एरर थ्योरी, यानी कि प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत। इसके अंदर इन्होंने जो लॉ बनाए थे, जो नियम बनाए थे, उनमें से कौन सा नियम है? तो देखिए यहाँ पे इन्होंने अलग-अलग लॉ हमें दिए थे, जिसमें से जो हमारे प्राथमिक नियम थे यानी कि प्राइमरी लॉ थे वो कितने थे? वो थे 3। और यहाँ पे जो पूर्ण नियम थे वो कितने, गौण नियम कितने थे? वो थे आपके 5। तो देखिए यहाँ पे जो प्राइमरी लॉ थे, जो प्राथमिक जो मुख्य नियम थे, उसमें जो 3 लॉ हैं उसमें से एक जो लॉ है वो है लॉ ऑफ इफेक्ट, जो कि हमें डी ऑप्शन में यहाँ पे दिया गया है। अब चलिए अगले प्रश्न को जरा देखते हैं। इस प्रश्न के अंदर बोल रखा है कि giving a student an extra homework after they misbehave in the class is an example of. तो देखिए यहाँ पे ये जो क्वेश्चन नंबर 3 है इसके अंदर बोला गया है कि अगर आपके कक्षा के अंदर कोई विद्यार्थी है जो कि कुछ मिसबिहेव कर रहा है या फिर कहना नहीं मान रहा है, ऐसे केस में अगर आप उसे एक्स्ट्रा होमवर्क देते हो तो ये किस चीज़ का उदाहरण आपका बन जाएगा? तो देखिए 4 ऑप्शन आपके सामने है, मैंने अभी ये थ्योरी आपके सामने डिस्कस की, तो आपको यहाँ पे बताना है कि इस थर्ड क्वेश्चन का क्या करेक्ट आंसर होगा। I hope ये जो सिद्धांत, ये जो थ्योरीज मैंने आज की इस वीडियो में डिस्कस की हैं, आप लोगों को ये क्लियर हुआ होगा। अब मैं आपसे मिलूंगी अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.